ऑडियो नंबर थ्री। कृषि क्षेत्र में सहकारिता एवं दूरदर्शिता का समावेश हो। मानवीय आवश्यकताओं में सर्वप्रथम उदर पूर्ति है। इसके लिए अन्न के बिना और किसी साधन पर अवलंबित नहीं रहा जा सकता है। अन्न खेतों से उपजता है। किसान खेती करते हैं, अपने निर्वाह तथा दूसरों की उदर पूर्ति के लिए उपजाते हैं। यह चक्र बहुत समय से चल रहा है और गाड़ी ज्यों-त्यों लुढ़क रही है। पर अब इस दिशा में कुछ नए ढंग से सोचने की आवश्यकता पड़ रही है। सोचा जा रहा है कि खाद्यान्नों का उत्पादन अगले दिनों अधिक मात्रा में होना चाहिए। इन दिनों जनसंख्या वृद्धि की धूम है। परिवार नियोजन आंदोलन इस दृष्टि से निराशाजनक स्थिति में रहा है। रोकथाम की तुलना में नया उत्पादन कहीं आगे निकल जाता है। फलतः आवश्यकताओं की पूर्ति होने के स्थान पर दबाव और भी बढ़ जाता है। नवोत्पादित पीढ़ियों को अन्न तो हर हालत में चाहिए ही। वर्तमान उपज कम पड़ती है। पिछले दिनों विदेशों से मंगाकर काम चला है। अब किसी प्रकार पैरों पर खड़े होने की स्थिति आई है तो भी बार बार पड़ने वाले दुर्भिक्षों और बढ़ती जनसंख्या को देखते हुए उपज तो बढ़नी ही चाहिए। महँगाई से किसान का खर्च भी बढ़ा है, उसकी पूर्ति उत्पादन से ही हो सकती है। इस संदर्भ में परती जमीनों को काम में लाने और रासायनिक खादों का, कीटनाशक दवाओं का सुधरे हल, ट्रैक्टर, पंपों का प्रचलन यथासंभव बढ़ रहा है। यह विकास क्रम तो चलना ही चाहिए, पर साथ ही एक बात और भी ध्यान रखने योग्य है कि इस क्षेत्र में सहकारिता का समावेश होना चाहिए। अन्यथा सीमित साधनों वाला, सीमित जोतों वाला किसान अभीष्ट उत्पादन बढ़ा नहीं सकेगा। सभी जानते हैं कि उद्योग, कृषि, सेवा, शिक्षा, कला आदि किसी भी व्यापक आवश्यकता की पूर्ति के लिए उसमें आवश्यक श्रम शक्ति की व्यवस्था जुड़नी चाहिए। अन्यथा छोटे प्रयत्नों से, छोटे परिमाण में कम साधनों से किए गए प्रयास जीवित भर रहेंगे, प्रगति के ऊँचे स्तर पर पहुँच नहीं सकेंगे। इसलिए व्यक्तिगत प्रयासों का समर्थन करते हुए भी दूरदर्शी हर क्षेत्र में सहकारिता का समावेश कर रहे हैं, ताकि लाभांश भी उत्पादनकर्ताओं को यथावत मिले और साथ ही उस प्रयोजन से उत्साहवर्धक प्रगति भी होती चले।
यही बात कृषि उत्पादन के संबंध में भी लागू होती है। इसलिए सहकारी कृषि को प्रोत्साहन की आवश्यकता अनुभव की जा रही है। पिछले दिनों भारतीय कृषि अन्य पिछड़े देशों की तरह ही स्थिर एवं विकासहीन रही है। यह केवल जीविका का साधन रही है। कृषि और कृषक के संबंध में व्यापारिक तत्वों का समावेश नहीं रहा। कृषि विकास की धीमी गति का पता इस तथ्य से लगता है कि 20वीं सदी के आरंभिक अर्धभाग में कृषि उत्पादन में केवल एक चौथाई प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से वृद्धि आई। न तो कृषि को नई साज सज्जा से विभूषित किया गया, न ही कृषकों के रहन सहन के स्तर में सुधार आ सका और न उत्पादन की नई गतिविधियों को ग्रहण करने की ओर प्रयास किया गया। सहकारी कृषि के संबंध में गांधी जी ने काफ़ी समय पहले ही कहा था, मेरा दृढ़ विश्वास है कि हम तब तक कृषि का पूरा लाभ नहीं उठा सकते जब तक सहकारी खेती नहीं करने लगेंगे। नेहरू जी ने भी कहा था, सहकारी कृषि भूमि समस्याओं के क्षेत्र में मौलिक समाजवादी आदर्श को भव्य पैमाने पर प्रयुक्त करने का प्रयास है। इसी प्रकार जेसी कुमारप्पा की अध्यक्षता में गठित कांग्रेस भूमि सुधार समिति ने भी यही कहा है। विभिन्न प्रकार की सहकारी पद्धतियों के बिना पारिवारिक खेतों के लिए सहकारी उन्नत कृषि तथा मूल रूप से छोटे आकार की जोतों के विषय में सहकारी संयुक्त खेती, कृषि कुशलता में प्रचुर वृद्धि नहीं की जा सकती। संयुक्त राष्ट्र संघ के रूरल प्रोग्रेस थ्रू कोऑपरेटिव के अनुसार सहकारी कृषि अर्धविकसित देश की पुनर्गठित भू व्यवस्था की प्रणाली के लिए आदर्श है। मुख्यतः वैसे देशों के लिए जो नियोजन के प्रजातांत्रिक सिद्धांतों द्वारा आर्थिक विकास प्राप्त करना चाहते हैं। सहकारी कृषि का अर्थ स्पष्ट करते हुए भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने कहा है, सहकारी कृषि पद्धति वह है जिसमें प्रत्येक कृषक का अपनी भूमि पर पूर्ण स्वामित्व होता है, किंतु खेती सामूहिक रूप से की जाती है। योजना आयोग के अनुसार सहकारी कृषि अनिवार्य रूप से ऐसी व्यवस्था की ओर संकेत करती है, जिसमें भूमि का एकत्रीकरण तथा संयुक्त प्रयोग होता है। डॉक्टर आटोशीलन ने भी कुछ इसी तरह का प्रतिपादन किया। सहकारी खेती का प्रयोग प्रायः ऐसी खेती की प्रबंध व्यवस्थाओं के लिए किया जाता है, जिसके अंतर्गत भूमि पर संयुक्त रूप से खेती की जाती है।
इसमें कृषक अपनी भूमि को एक साथ मिलाकर एक समिति बना लेते हैं। साथ ही भूमि पर सदस्यों का व्यक्तिगत अधिकार भी बना रहता है। कृषि से प्राप्त लाभांश से सुरक्षित कोष आगामी फ़सलों व कार्यों में खर्च होने वाली राशि को निकाल दिया जाता है और शुद्ध लाभांश को सदस्यों के भूमि के अनुपात से बांट दिया जाता है। समिति की प्रबंध समिति के निर्देशानुसार वे संयुक्त रूप से खेती का काम करते हैं। वर्ष के अंत में कृषकों को उनके कर्म के अनुसार मजदूरी दी जाती है। समिति का कार्य कृषि के लिए आवश्यक साधनों, उपकरणों का प्रबंध करना है। डॉक्टर एस एन अग्रवाल के अनुसार जापान के छोटे खेतों में ऑस्ट्रेलिया व अमेरिका के बड़े खेतों की अपेक्षा दुगुना और स्विट्जरलैंड व डेनमार्क में चौगुना उत्पादन होता है। सहकारी कृषि के पक्ष में कहा जा सकता है कि देश के 20 प्रतिशत लोगों के पास किसी भी प्रकार की भूमि नहीं है और लगभग 40 प्रतिशत मध्यस्थ किसान पाँच एकड़ भूमि के स्वामी हैं। इनमें 10 प्रतिशत बड़े किसानों के पास 50 एकड़ या इससे अधिक भूमि है, जो भारत की कुल कृषि योग्य भूमि के दो तिहाई भाग में खेती करते हैं। अधिकतर लोगों के पास अनार्थिक जोतें हैं, क्योंकि जोत छोटे छोटे टुकड़ों में बटी हुई है। ऐसी स्थिति में भूमि का पूरा पूरा लाभ उठाने के लिए सहकारी कृषि ही एकमात्र विकल्प है। कृषकों को सहकारी कृषि से अधिक आर्थिक सुरक्षा प्राप्त होती है। इसमें व्यक्तिगत नुकसान का स्थान सामूहिक रूप ग्रहण करता है, क्योंकि फ़सलों में नुकसान एक के ऊपर न पड़कर सभी के ऊपर पड़ता है। सहकारी खेती से व्यापक पैमाने की खेती का लाभ सुगमता से प्राप्त किया जा सकता है। इन लाभों में सस्ती दर, पर्याप्त साख की उपलब्धि, नवीन उपकरणों का प्रयोग, सिंचाई की अच्छी व्यवस्था, बड़ी मात्रा में बीज एवं खाद की खरीद में मितव्ययता, कृषि कार्य में श्रम विभाजन आदि सम्मिलित हैं। इसके परिणाम स्वरूप उत्पादन लागत में कमी आती है तथा उत्पादन में वृद्धि होती है। उत्तम बीज, खाद, औज़ार एवं सिंचाई की सुविधाओं के कारण सहकारी खेती वैज्ञानिक कृषि का प्रवेश द्वार बन जाती है। इसमें फ़सलों की रक्षा के कार्य भी अधिक सफलतापूर्वक किए जा सकते हैं। डॉक्टर ए एम खुसरो ने यह प्रमाणित किया है कि संयुक्त कृषि से रोज़गार बढ़ता है तथा पूंजीगत साधन तेज़ी से बनते चलते हैं। इससे पूंजी, श्रम तथा भूमि तीनों में एक साथ वृद्धि होती है और श्रम का परिपूर्ण उपयोग भी संभव हो सकेगा।
The theory of economic growth के लेखक प्रोफेसर आर्थर लिविस के उल्लेख से सहकारी कृषि की उपयोगिता स्पष्ट दिखाई पड़ती है। इनके मतानुसार अल्पविकसित देशों में तीव्र कृषि प्रगति का रहस्य कृषि प्रसार, खाद, उन्नत बीज, कीटनाशक दवाइयाँ तथा उचित मात्रा में सिंचाई की व्यवस्था करने में छुपा हुआ है, न कि विशालकाय फार्मों के आकार को बदलने में। किंतु जहाँ फार्म का आकार भारत में अत्यंत छोटा है, कृषि विकास के दोनों तत्वों पर समान ज़ोर दिया जाना चाहिए। दोनों प्रयासों का समन्वित रूप सहकारी कृषि है, जहाँ यह फार्म के आकार को बड़ा बनाता है। वहीं दूसरी तरफ़ खाद, सिंचाई, कीटनाशक दवाइयों, उत्तम बीज तथा अन्य साधनों की व्यवस्था करता है। इन सुविधाओं को व्यक्तिगत कृषक जुटाने में असमर्थ होते हैं। अतएव भारत जैसे अर्धविकसित देश के लिए सहकारी कृषि की सार्थकता को नकारा नहीं जा सकता है। 80 प्रतिशत भारतीय जनता की जीविका का आधार कृषि है। उनके निर्वाह और वर्ष का भविष्य इस बात पर निर्भर करता है कि इस साल बारिश कैसी हुई और कैसी फ़सल होने की संभावना है। 80 प्रतिशत आबादी की खुशहाली और निर्वाहोचित उपार्जन के लिए आकाश के बादलों पर निर्भर रहना एक दुख की बात भी है। यदि बारिश कम हुई तो सूखे का डर, यदि आवश्यकता से अधिक पानी गिर गया तो बारिश से फ़सल गल जाने का डर, और न जाने कितनी कितनी कठिनतापूर्ण घड़ियों का सामना करना पड़ता है। तब कहीं जाकर दो दाने के सौ दाने पैदा होते हैं। कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए कृषकों को अच्छी फ़सल के हेतु आकाश पर ही निर्भर न रहने के लिए हरित क्रांति का सूत्रपात किया गया। ज़मीन की उर्वरा शक्ति बनाए रखने और बढ़ाने के लिए रासायनिक खादों का प्रचार किया गया। तभी उर्वरकों की कमी ने आ दबोचा। इस समस्या के बाद से यह अनुभव किया जाने लगा कि कृषि विकास के लिए हमें अपने देश में उपलब्ध साधनों का लाभ उठाते हुए विज्ञान के साथ तालमेल बिठाना चाहिए। कृषि उत्पादन को सुधारने के लिए कृषि प्रबंध सुधारने की सर्वप्रथम आवश्यकता है, जो जन स्तर पर किया जाना चाहिए। अच्छे प्रबंध द्वारा खरीफ की अधिकांश फ़सलों से अधिकतम उपज ली जा सकती है। कृषि विशेषज्ञों का मत है कि धान की बुबाई करते समय घनी बुबाई नहीं करनी चाहिए।
धान की खेती करते समय किसान अधिक पौध तैयार करने के लिए थोड़े से स्थान पर कई कई पौधे रोप देते हैं। ऐसा करने से उस स्थान की सीमा में उपलब्ध ज़मीन की उर्वरा शक्ति कई कई पौधों में बढ़ जाती है। फलतः प्रत्येक पौध जितने दाने दे सकती है, उतने नहीं देती। रोपाई करते समय हर छेद में एक दो पौधे से ज़्यादा न रोपे जाएँ और उनकी गहराई भी एक से दो सेंटीमीटर, अधिक से अधिक एक इंच से ज़्यादा न हो। यह प्रयोग शस्य शास्त्रियों ने कई खेतों में किया है और वर्षों की खोज के बाद सफल रहा है। कृषि वैज्ञानिकों ने भारतीय कृषि की प्रत्येक समस्या पर अनुसंधान किया है और उनका हल भी निकाला जा चुका है। पर मुख्य आवश्यकता उन खोजों को अपनाने की है। किस मौसम में क्या उगाएँ और क्या न उगाएँ तथा कैसे उगाएँ और कैसे न उगाएँ आदि बातों की एक वैज्ञानिक पद्धति निकाली जा चुकी है। इन निष्कर्षों के अनुसार सामान्य मौसम में भी अच्छी फ़सल ली जा सकती है और असामान्य मौसम में भी। एक शस्य शास्त्री के अनुसार शोलापुर और मोहोल में किए गए प्रयोगों के आधार पर यह निष्कर्ष निकाला गया कि सामान्य मौसम में इस क्षेत्र में बाजरा की फ़सल के बाद चना लें और मूंग की फ़सल लेकर रबी की ज्वार लें, जबकि असामान्य मौसम में अगर जून में वर्षा न हुई हो और जुलाई में हो गई हो तो संकर बाजरा, कोई दलहन, मूंगफली और सूरजमुखी उगाने की सिफारिश की गई है। इस प्रकार कृषि में वैज्ञानिक निष्कर्षों का लाभ उठाकर फ़सल की पैदावार बढ़ाई जा सकती है। अधिकांश किसान कृषि की वैज्ञानिक पद्धतियों को अपनाने, उनसे लाभ उठाने में हिचकिचाते हैं और अपने उन्हीं पुराने तरीकों को अपनाते रहते हैं। इसका एक प्रमुख कारण यह बताया जाता है कि उन तरीकों से ही हमारा पेट भर जाता है तो हम क्यों इस पचड़े में पड़े। इस कारण के पीछे जो किसानों द्वारा बताया जाता है, सुस्ती, उपेक्षा और अशिक्षा तो मूल रूप में है ही, एक बड़ा कारण राष्ट्रीय दृष्टिकोण का अभाव भी कहा जा सकता है। कृषि ना तो व्यक्तिगत आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए किया जाने वाला व्यवसाय है और ना ही ऐसा धंधा है जिसे लखपति बनने मात्र के उद्देश्य से किया जाना चाहिए। कृषि ही क्यों? अन्यान्य व्यवसाय उद्योगों के पीछे भी व्यक्तिगत स्वार्थ की भावना नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि व्यक्ति के क्रियाकलाप और गतिविधि का प्रभाव समाज पर पड़ता है। शस्त्र उत्पादन के कार्य में लगे मजदूर और कर्मचारी यह सोचे कि यह काम हम अपना पेट भरने के लिए कर रहे हैं तो उनसे अच्छा काम होने की आशा नहीं रहती, जितनी कि राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए की जानी चाहिए। सीमा पर लड़ने वाला सैनिक यह सोचकर सेना में भर्ती हो कि उसे अपने बीवी बच्चों का पेट पालना है तो वह मरने के लिए क्यों सेना में भर्ती हो?
राष्ट्रभक्ति और देश प्रेम की ही भावना मुख्य रूप से सैनिक को आत्मोत्सर्ग के पथ पर अग्रसर करती है।